तो आज है संडे तभी बज़रे दोपेर के साड़े बारा आज है 17 अक्टोबर तो आज मैं जा रहा हूं गवाइमुक गवाइमुक चौपाटी जोकी अथानी में मैं अपने नेफ्यू के साथ जा रहा हूं यह एक चोटा सा राइड है बार बारिश नहीं हो रहे है इसलिए दिन बाद बाइक निकाला हूं 10-15 किलोमेटर के राइड है तो रिटन आज जाएंगे 30 किलोमेटर कुछ ऐसा है तो फर्स्टाइम जा रहा हूं मैं आज गायमुक को राइड पे तो चलिए चलते आपको मोट सब्सक्राइब के लिए तो यहां से कुछ 13 किलोमेटर का रस्ता है तो हमारा कुछ 30 किलोमेटर तग हो जाएगा सिर्फ अभी एक शॉर्ट स्पिन लेके आना है बस आज का कुछ ऐसा कुछ लॉंग डिस्टेंस का ट्रावलिंग का कुछ प्लान नहीं है मेरे बैक पे क्रैं तो चलाया नहीं है कहली मैंने फ्यूल अप किया कुछ आराउंड 600 रुपे का तब ही फ्यूल है तो फ्यूल बनने का जरुवत नहीं है तो चलिए राइट स्टार्ट करते हैं कि अब देख सकते हैं यह बाइक को लोग नोटिस तो बहुत करते हैं और क्योंकि इसमें मोटर व्लॉगिंग सेटप लगा है और भी ज्यादा लोग देखते रहते हैं अभी हम वर्तक नगर पहुंच गए तो यहां से अभी सीधा जाएंगे रेमन से हमको लेफ्ट लेना पड़ेगा कोड़ बंदर ओड़ के लिए आज संडे तो रस्ते में ट्राफिक भी बहुत है यह जो लंबा प्रीज जारे के लिए वर्तक नगर से यह मान पाड़ा तक निकलता है यह बेस्ट है मुस्टली सीटी ट्राफिक से आप बच जाते हो अभी हम ब्रह्मान है तो फिलाल मुझे रोड का एडिया तो में और पीच अपने एपने नेफ्यू को लगा कि दिया है तो फीचे से मुझे गाइड कर रहा है कहां पर जना एक हो जहां तक मुझे Whatsapp है wor रेफ्ट साड में आप देख सकते सूरज वाटर पार्क बहुत खाली खाली है थाने में सूरज वाटर पार्क और टीकुजी नी वाड़ी यह दो वाटर पार्क फेमास है यह गाड़ी को चला के कुछ मुझे 1000 किलोमेटर हो गया है और अभी में यह बाइक में यूस्टू हो अभी ट्राफिक में फिल्टरिंग करने के लिए मुझे इजी पड़ता है स्टार्टिंग में मेरे लिए बाइक बहुत हैवी पड़ती थी बड़ क्योंकि चला चला के मुझे आदत हो गई है अचली मेरे पास इसके अलावा स्कूटी भी है तो सबको आपको पता है और वीजी रोड के एकदम साइड में है और यह लेफ साइड में आप देख सकते हो है कि पूरा गाय मुख कहें अच अच जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर थाने का फर्स फ्लोटिंग रेस्टोरेंट है मीनी क्रूस जैसा यहां पर एक बोट है जो आपको क्रूस का फिलिंग देगा तो वह इदम पानी की बीच में है यहां से दिखनी रहा होगा यहां पर गेट बंद है अब क्योंकि हमको अंदर जाने नहीं दे रहे तो हम बता नहीं सकते तो प्लान तो कुछ है नहीं यहां बहुत सारे स्पोर्ट्स बाइक और टूरिंग देखने को मिल रहा है मैं अभी यहां पर चिल करेंगे तो आज वह मैं स्नेक्स काउंटर दिख रहे तोड़ा हम स्नेक्स काउंटर और यहां से निकलेंगे और आप देख सकते हो कितना धूप पड़ रहा है इसलिए मैंने अ जूड़ा अंजः करने ने के लिए अम लोगने तो थोड़ा विःवन्जॉय किया और थानम स्पेंट किया और फॉट्या जहां स्नेक्स और यहां पर लिए जो कि आपने वीडियो में देख लिया होगा तब आप इस वीडियो को एंड करने को टाइम हो गया है तब हम यहां से निकलते अपने घर के लिए रूट से में से जा रहे हैं जादा कुछ दूर नहीं है हमारा अगर आप मेरे चैनल में नहीं हो तो चैनल को जरूर करके रखना अगरा मेरा भी वीडियो पसंद आया तो इस मेरे वीडियो को लाइक जरूर करना तो मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तेक के लिए सेफ राइडिंग हैपी वाइकिंग बाइबाई